bjp के पिछड़ते ही लोकसभा में बढ़ी मुस्लिमों की भागीदारी। यूसुफ पठान से लेकर तारिक अनवर तक आज आपको बताऊंगे कि किन पार्टियों से जीते मुस्लिम उम्मीदवार लोकसभा चुनाव के नतीजे अब पूरी तरह साफ हो चुके हैं। इस चुनाव में bjp की अगुवाई वाली एनडीए को दो सौ बिरानवे सीटों पर जीत मिली, वहीं कांग्रेस के नेतृत्व वाले इंडिया गठबंधन ने दो सौ चौंतीस सीटों पर जीत दर्ज की है। वैसे इन सब के बीच एक चीज जिस पर कई लोगों की नजर रहती है और वह है कि इस बार कितने मुस्लिम सांसद लोकसभा पहुंचे। बात करें मुस्लिम नेताओं की तो इस बार लोकसभा चुनाव में कुल अठहत्तर मुस्लिम उम्मीदवार मैदान में थे, जो पिछले चुनावों से काफी कम थे। पिछली बार यानी दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में विभिन्न दलों ने एक सौ पंद्रह मुस्लिम उम्मीदवार मैदान में उतारे थे। इस चुनाव में इन अठहत्तर मुस्लिम उम्मीदवार में से महज पंद्रह मुस्लिम उम्मीदवारों ने जीत दर्ज की थी। इसमें से एक बड़ा नाम टीएमसी उम्मीदवार और पूर्व भारतीय क्रिकेटर यूसुफ पठान का है, जिन्होंने कांग्रेस के दिग्गज नेता अधीर रंजन चौधरी के गढ़ बहरामपुर में आरामदायक जीत हासिल की। उधर एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने अपना गढ़ बचाते हुए bjp की माधवी लता पर तीन पॉइंट तीन एक लाख वोटों के अंतर से जीत हासिल की। इकरा मुनव्वर हसन कैराना, मोहिबुल्लाह नदवी रामपुर, जियाउर रहमान संभल, अफजल अंसारी गाजीपुर, इमरान मसूद सहारनपुर, तारिक अनवर कटिहार, खलील उर रहमान जंगीपुर, यूसुफ पठान बहरामपुर, अबी ताहिर खान मुर्शिदाबाद, एस के नूरुल इस्लाम बसीरहाट, सजदा अहमद उलुबेरिया, ईशा खान चौधरी मालदाह दक्षिण, असदुद्दीन ओवैसी हैदराबाद, आगाह सैयद रहतुल्लाह मेहंदी श्रीनगर, मियां अल्ताफ अहमद अनंतनाग रजौरी, इंजीनियर राशिद राशिद शेख बारामूला, मोहम्मद जावेद किशनगंज, रकीबुल हुसैन धुबरी, शाफी परम्बिल वटकारा, ईटी मोहम्मद बशीर मल्लापुरम, डॉक्टर अब्बू समद सामदानी पुआनी, मोहम्मद हनीफ लद्दाख, मोहम्मद हमदुल्ला सईद लक्षद्वीप, कानी के नवाज रामानाथपुरम, दानिश अली अल्मोड़ा, नावा सकनी के तमिलनाडु। ये उन मुस्लिम उम्मीदवारों के नाम थे जिन्होंने इस साल दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में अपने जीत का परचम लहराया।